ये मोदी ने पूर राश्पती डॉक्टर डेपी जी अब्दूल कलाम के स्मारक आउद्गार्टन किया और वो लोगों को समोधित कर रहे हैं आपको सीधे वालिया चलते हैं that was also visited by Swami Vivekananda on his return to from the Vinnastate Straits in 1897. and it is the sacred land that gave to India one of its most famous sons Dr. A.P. J. Abdul Kalam in his actions and thoughts, Dr. Kalam always reflected the simplicity, depth and calmness of Rameshwaram. Dr. A.P. J. Abdul Kalam Ji की पुन्यत्ति थी के दिन, रामेश्वरम आना मेरे लिए एक बहुत ही भावुक पल है पिछले वर्ष हमने यहां एक संकल्प किया था आपसे बादा किया था कि कि कलाम साथ की याद में रामेश्वरम में एक मेमोरियल का निर्मार किया जाएगा, मुझे खुशी है कि आज यह संकल्प पुरा हो रहा है डाक्टर कलाम अवरकल्टेए पुन्निय थिदीले अवरुडे निनैविनालिले नान इंग वरुपदै उरु पिरुमिदमाह कर्दुखिरें अन्रे इदिनम अवर मरेंद बोळुदु ओरु वाक्पुरुदी थन्धिरंदेन अवरुडिये निनैविनै कूरुपदर इंड विदत्तिले इंग उरु पेरियं निनैवाले मानद अमैक्क पड़ुमेंडरु मीग विरेई विलेए अंद अवरु कान निनैवाले में इंगे अमैंदर किरदे यन्पदै पेरुमिद तोड़ कूरी कोल्ड़ पुरुम्पगिरें Defense, Research and Development Organization DRDO ने बहुती कम समय में ये मेमोरियल तयार किया है ये मेमोरियल देश्टी वर्तमाण और भावी पीडी को प्रेणा देता रहेगा Defense, Research and Development Organization पाधु कापु आरायच्च मत्रु मेंबाट्टु येक्कमानदु मिग कुरिये कालत्तिले इंद निनईवी चिन्नते अवर्गल तैयारित्ति रुकरार्गल इदि वर्गिंड तलिम्वरेक्किमी येल्चि तरकोडिया दाखा मेंद रुकरदि गतवर्ष मैंने स्रिमान महिंकाया नायडु जी के चैर्मेन सिप्प में एक कमिटी बनाई थी और जिनको मैंने काम दिया था कि डियाडियों के साथ तमिल नाडु गवर्मेंट के साथ मिल करके इसी भूमी पर देश की युवाँ पीडी को प्रेड़ा मिले ऐसा स्मारक बनाना है आज मैंने स्मारक देखा मन इतना प्रसंद्न हो गया कि हमारे देश में भी इतने कम समय में और इतना इनोवेटिव इमेजिनेशन वाला एक भव्य स्मारक जो श्रिमान डॉक्टर अब्दुल कलाम जी को पूरी तरह सुसंगत है उनके विचारों को कार्य को जीवन को आदर्स को संकल्प को ऐसा स्मारक बनाने के लिए बेंक आजी और उनकी पूरी टीम को तमिल नाडु सरकार को भारत सरकार के सभी विभागों को डियार्डियों को मैं रुदय से बहुत बहुत अभिननन करता हूं